नमस्कार बहुत स्वागत है आपका भगवान सिव का सबसे प्रियदीन है सोमवार का दिन भगवान सिव बहुत ही दयालू है लेकिन थोरे क्रोधी भी है पर उन्हें अगर आप सच्चे मन से याद करते हैं तो आपकी पुकार वो जल्दी से सुनकर आपके पास दोड़े आते हैं तो भगवान सिव को क्या अरपित करें कि आपकी समस्त मनोकाम नाय पूर्ण हो जाए और क्या फूल कर भी अरपित ना करें तो आज हम आपको एक छोटा सा प्रियोग भी बताएंगे जो आपके जीवन की धन की मुश्किलें करजों की परेसानियों से बाहर निकलने संतान प्राप्ति सिगर विबाह तमाम चीजों के लिए ये प्रियोग बहुत ही कारगर है तो चलिए सुरुआत करते हैं यदि आप अपने घर में सिविलिंग रखे हुए हैं तो भूल कर भी ऐसे जगा किसी भी कोने में मत रखें ना ऐसे जगा रखें कि आप उजाई न कर पाएं क्योंकि भगवान सिव को जब भी आप अस्थापित करते हैं तो हमेशा एक बात का ध्यान रखिएगा कि सिव ज रखें इसी भी बरतन में अब जैसे हल्डी भूल कर भी सिब्लिंग को नहीं अरपित किये जाते हैं हल्दी चुकिछी सिबलिंग पुरूस पर्दान है इसलिए और हल्दी जो होता है वो स्तृर्णिग है इसलिए बिल्कुल भी अरपित मत कीजेगा अगर आप सिंदूर चाह अब जैसे आप कहीं और ले जाना चाहते हैं आपने घर किया है तब ध्यान डखें कि सिब्लिंग को हटाने से पहले गंगा जल और ठंडे दूद से असनान करें फिर जगा बदलें ऐसा करने से सिब्जी की किरपा आप पर बरसती रहेगी अब जैसे कुछ लोग होते हैं चलो किसी बरतन में लोटे में लीजिए और फिर अर्पित करें हमेशा ही किसी बरतन से ही दूद चढ़ाएं और दूद चढ़ाने के बाद जल भी चढ़ाएं सिब्लिंग की बनावट का ख्याल रखें क्योंकि देखिए सिब्लिंग अगर आप सोने चांदी पीतल का बना होगा तो उत्तम नहीं तो आप पारत सिब्लिंग अस्थापित कर लें पर कई बार लोग सांप बाला सिब्लिंग घर ले आते हैं तो बिना सांप बाला सिब्लिंग भूल कर भी घर नहीं लाना चाहिए घर में थोरा सा डिजाइन बना हो यानिक उपर से छत्तर काटा हुआ अब लाएए गब्स बहुत बहुत साथ होंगे और मां प्रबती जी मुर्तियां भी साथ में रखिए क्योंकि वो पूरे परिवार के साथ रहते हैं रोज सिबजी को चंदन का टीका लगाएं आप चाहें तो केसर भी अर्पित कर सकते हैं पर नारियल का पानी मत चढ़ाईएगा सिबलिंग पर तूलसी का पत्ता भूल कर भी मत चढ़ाईए या असुब होता है वैसे कमल पूसप अगर अर्पित करते हैं तो आपके जीवन की सारे मनुरत पूरे हो जाते हैं बेल पत्र या फिर बेल का फल अगर सिबलिंग पर अर्पित किया जाए तो आपकी उम्र लंबी होती है इसलिए सुभस नान के बाद बेल के फल को भगवान सिब पर चढ़ा दें तो उम्र लंबी होगी और अगले दिन इसको आप जैसे की बेल का फल है तो आप करेंगे क् सी पवितर नदी सरोवर में इसको भी सरजित कर दीजेगा पंचामरित भी आप भोग लगा सकते हैं सिवलिंग पर पित कर सकते हैं लेकिन जब भी कुछ भी चढ़ा यहां तक कि चंदन चढ़ाने के बाद भी बेल पत्र चढ़ाने के बाद भी जल और पित किया जाता है उस पर भी आप सिवजी को और पित कर सकते हैं पर केबडा चंपा मत चढ़ाईएगा क्योंकि इन फूलों से सिवजी नाराज हो जाते हैं जब आप सिवजी का भी सेक करेंगे तब आपको यह ध्यान रखना है कि आप दोनों हाँ से लोटा पकड़िए और जलर पित कीजे और सिवलिंग अगर आपके घर में पारत का है तो उस पर चढ़ावा परसाद खा सकते हैं लेकिन अगर जैसे स्वैम भू सिवलिंग होए बारजोतिरलिंग वहां का चढ़ावा परसाद खा सकते हैं लेकिन जो चीना मिट्टी का बना है साधारन पत्थर का बना है मिट्ट या फिर जो आपके घर में पारत सिब्लिंग है तो ऐसा करने से आपके जीवन में जो सुकून है जो खुसियां है वह आपको वापस मिल जाती है बुरा समय टल जाता है पर नॉर्मल सिब्लिंग का चढ़ावा परसाद मत खाईएगा वरना भागे भी बिगड़ जाएगा पहले तो जल अरपित करें इससे स्वभाव सांथ होता है प्रेम बढ़ता है केसर सिब्लिंग पर केसर अरपित करने से हमें सोमयता मिलती है चीनी या सक्कर सिक्कर से भी सेख करने से सुक सम्रिद्धी बढ़ता है अगर इत्र भी सेख करते हैं तो विचार की पवित्रता ब संतान प्राप्ति Keith 한국 करने से ब्यक्ति तो कर समाझ में मिलता है और रहानी में मिठाश ऑकर ऑपर फूजा क defensivo घृजहसरी कर्ने हैं तो गनेज जी की किरपा मिलती है बुद्धी अद्बूत हो जाती है और कभी भी कटा पटा हुआ परसाद काट कर परसाद सिभजी और पीट ना करें और जब आप जब भी उनकी आरती करें तो कपूर जलाकर ही करें अगर कपूर के साथ आप एक लॉंग रग दें तो आपकी समस्मनो काम नाए पूरी हो जाएगी आपकी घर में बच्चे हैं चाहते हैं आपकी वो प्रत्यूतर प्रिक्षा बेगरें में सफल हो जाए या उनका नौकरी बेपार ठीक से चले तब एक काम करें एक बेल पत्र ले ले बेल पत्र का जो बीच वाला पत्ता है उस पर सहद लगाए और फिर उस सहद वाले पत्ते क को उससे को सिब्लिंग पर चिफखा दे और भगवान से प्राथना करें नौकरी बेपार भी अच्छा चलेगा और सिग्र ही आपकी मनोकामना भी रोजगार से समंदित पूरी हो जाएगे देखी जो प्रियोग हम बताएंगे यह प्रियोग बंधी कोक को खोलता है और आपको आपने बहुत ट्राइ किया डॉक्टर को दिखाया पर संतान नहीं हो पा रहा तो एक बार इस प्रियोग को जरूर करें अगर आपका सब कुछ अच्छा है डॉक्टर कर रहे हैं सब कुछ अच्छा है लेकिन आप परिसान है एक सिंपल सा प्रियोग कीजिए वैसे तो जो स्री हरी भिश्णू है ना वो आपके कर्म के फॉल देते हैं बरंभा जी भागय का फॉल देते हैं लेकिन सिप जी ऐसे जो कर्म भागे नहीं देखते आपका दिल देखते आपका मन देखते आपकी भावनाओ को देखते और आपको फल दे देते हैं इसलिए सिपजी के सरण में आईए अब क्या करेंगे आकडे का पुष्प आक का पौधा होता है ना सफेद आक जो आप सीब जी पर अर्पित करते हैं आक धतूरा धतूरे कफल तो आक का पौधा जो सफेद वाला आक का पौधा है उसकी जड़ आपको लेकर आप किसी भी दिन ले लीजिएगा भगवान को और फिर उनको बोलिएगा कि हम ले जा रहा है हमें संतान चाहिए अब लाकर इसको धो कर अच्छे से सवक्ष करके शिपजी पर अर्पिट कर कर दे सिब्लिंग के ऊपर किसी भी दिन कर सकते हैं 101 बार का दिन हो तो सोने पर हो गा सिब्लिंग उपर आर्पित कर दे इसके बाद इसको जो महिलाए हैं जिन्हें संतान चाहिए यह परियोग कोई भी कर सकता है किसी के भी बदले में उससे मतलब नहीं है बस यह है कि जिसको धारन करना है संतान वह इस जड़को सफेद या लाल धागे में सिपजी का आसिरवास समझ के कमर म महिने के अंदर संतान की प्राप्ति होगी या कुछ कबरी मिल जाएगी ज्यादा से ज्यादा च्यादा हो ही परियोग आजमाए हुआ है आप करके देखे लेकिन एक बात और थे बहीं सकताव अगर को जाए temporary प्रियोग कर लें किसी को बीस और को सिग्र विवाह के लिए या विवाह में आ रही अर्चनों को समाप्त करने के लिए ऐसे में एक चोटा सा प्रियोग करें आप 108 बिल पत्र ले ले अगर 108 बिल पत्र ना हूँ तो किसी और का चड़ाया वाभी बिल पत्र लेकर उसे अच्छे से धोकर सुद्ध करके आप चंद अगर खुद के लिए कर रहे हैं तो और किसी और के लिए कर रहे हैं तो और नमसिवाह बोलते विवे अर्पित करें भगवान ने चाहाँ तो छे मेहने में आपकी साथ हो जाएगी या फिर हो जायेगी आपको बेनी फुर्ण मिलेंगे लेकिन हाँ अगर आपके घर में कोई बिवायोग बच्चे हैं बिवा नहीं हो पा रहा तब सोमबार की अस्टमी ती ती जब हो तब पास के किसी भी सिवजी के मंदिर में जाए और जहां पर सिबलिंग का सोक सुंदरी वाला इस्थान होता है यानि जहां से सिबलि की साथ बिंदियां लगा दें अब जो बच्चे बिवायोग हैं उनको दोनों हतेली में वो हल्दी लगा लेना है वहां पर टच करके और ले जाकर पीपल के पेड़ के तने में साथ बार छापा दे देना है या तीन बार ऐसा करने से सिग्र बिवा के योग बनते हैं करके देखें और अगर संतान की चाहत हो तो आप सिपजी को घी जरूर अपीद करें धाने वाद हम फिर बिले जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेब जरूर